हाय स्टूडेंट्स, मैं सोनिया VIDYA GURU से Current Affairs का नया सेशन स्टार्ट करेंगे। ये मई का सेकंड पार्ट है जो मैं अपलोड करती हूँ। इस सेशन के अंदर आपको लगभग 50 से 60 नए पॉइंट्स मिलेंगे। अगर आपको सेशन अच्छा लगेगा आप लाइक का बटन दबा सकते हैं, दबाइएगा, इससे मुझे मोटिवेट कर पाएंगे आप। शेयर करिए अपने फ्रेंड्स के साथ जो भी किसी भी कंपेटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए सेशन बेनिफिशियल होगा, बिलीव मी, क्योंकि Current Affairs सब एग्जाम्स में आता है और Current Affairs day to day happenings होती हैं जो जनरली सेम ही रहती है ना, आप इतना समझ पाते हो। हर एग्जाम में आपको इस सेशन में से questions मिल जाएंगे। आपको ये सेशन पूरा एंड तक देखना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है अगर अभी तक नहीं किया है तो। बेल आइकॉन ज़रूर प्रेस करिएगा, इससे नोटिफिकेशंस आएंगे आपके पास। जो भी exam relevant video VIDYA GURU upload करता है आपके पास उसका नोटिफिकेशन आएगा जब आप बेल आइकॉन प्रेस करेंगे। चलिए पहले क्वेश्चन पे एक बार चलते हैं और देखते हैं किस बारे में है question. Topic wise current affairs हम लोग पढ़ते हैं, टॉपिक वाइज Current Affairs हम लोग पढ़ते हैं, जिसमें ये सेकंड पार्ट है मई का जो मैं अपलोड करती हूँ, उसमें लेटेस्ट अपॉइंटमेंट्स टॉपिक है। कितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं अभी आपको देखते ही पता चल जाएगा। पहला question, new law minister Arjun Ram Meghwal को बनाया गया है। देख लीजिए, हम कह रहे हैं new law minister Arjun Ram Meghwal को बनाया गया है। ये नीचे किरण रिजिजू आपको देख रहे हैं, दिख रहे हैं, मिनिस्टर ऑफ अर्थ साइंसेस इन्हें बनाया गया है। 24वें नंबर के चीफ मिनिस्टर कर्नाटका के सिद्धारमैया बन गए हैं जो कांग्रेस पार्टी के हैं। नीचे आप लोग देख रहे हैं डी के शिवकुमार हैं जो डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर बन गए हैं कर्नाटका के। ये देखिए एक छोटी सी बात है इसके अंदर, सिर्फ इतना कि 24वां नंबर, कभी एग्जाम में नाम दे दे, पार्टी भी बता दे, स्टेट भी बता दे और आपसे सिर्फ नंबर पूछ ले और आपने नंबर कहीं गलती से स्किप कर दिया हो तो आपका आंसर गलत हो जाएगा। इसीलिए ध्यान से 24वें नंबर के कर्नाटका के नए चीफ मिनिस्टर सिद्धारमैया आईएनसी के और D K Shivakumar deputy chief minister INC के। कितनी मेहनत ये लोग कर रहे थे इलेक्शन में, हमने देखा था। New CBI director Praveen Sood, new CBI director Praveen Sood बन गए हैं। एक बार और जल्दी से रिपीट करते हैं, new law minister Arjun Ram Meghwal, Kiren Rijiju minister of earth sciences, 24वें नंबर के चीफ मिनिस्टर कर्नाटका के सिद्धारमैया कांग्रेस पार्टी के, और कांग्रेस पार्टी के ही डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर हम कह रहे हैं डी के शिवकुमार। यहां पर हम बात कर रहे हैं सीबीआई के नए डायरेक्टर जिनका नाम प्रवीण सूद है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए और नेक्स्ट टॉपिक देखिए, क्या सेम तो नहीं, क्या अभी भी हम अपॉइंटमेंट्स तो नहीं डिस्कस कर रहे? हाँ, क्योंकि कुछ ज़्यादा अपॉइंटमेंट्स हैं, अपॉइंटमेंट्स वाला पार्ट थोड़ा ज़्यादा पूछा भी जाता है एग्जाम में, इसीलिए उससे मैं पहले नंबर पर रखना पसंद करती हूँ। Deputy chief of air staff Deputy chief of air staff Ashutosh Dixit बन गए हैं। Competition commission of India chairperson Ravneet Kaur बन गई हैं। दोबारा बोल रही हूं, मैंने क्या कहा? कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया की चेयरपर्सन रवनीत कौर बन गई हैं। ये तो आपके लिए और इंपॉर्टेंट है ना जानना। UPSC chairman Manoj Soni, UPSC chairman Manoj Soni बन गए हैं। और Sourav Ganguly Tripura tourism brand ambassador बन गए हैं। त्रिपुरा त्रिपुरा टूरिज्म के ब्रांड एम्बेसडर सौरव गांगुली को बनाया गया है। Deputy PM of United Kingdom, deputy PM of United Kingdom UK के डेप्यूटी पीएम जो है ओलिवर डाउडन को बनाया गया है। ओलिवर डाउडन को बनाया गया है। एक बार रिपीट कर लेते हैं जल्दी से। हम कह रहे हैं deputy chief of air staff Ashutosh Dixit, competition commission of India की चेयरपर्सन रवनीत कौर, मनोज सोनी बने हैं यूपीएससी के chairman, Sourav Ganguly Tripura tourism brand के एम्बेसडर बने हैं, और उसके बाद यूके के डेप्यूटी पीएम ओलिवर डॉडन। ध्यान से सारे क्वेश्चंस को याद करने की कोशिश करिए, इंपॉर्टेंट हैं ये सारे के सारे questions. Topic wise current affairs में नेक्स्ट टॉपिक हमारा है इंडिया इन फोकस। तो इंडिया इन फोकस में देखिए क्या आ रहा है। तो इंडिया का rank on RSF world press freedom index. ध्यान से एक चीज को पढ़िए और थोड़ा सा दुखी भी हो जाइए। यहाँ पर बात करने वाले हैं रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स, जिसे आप आरएसएफ पढ़ रहे हैं वो रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स है, ठीक है। ये पब्लिश करता है कि आपके देश में आपकी प्रेस कितनी फ्री है। प्रॉब्लम ये है कि हर बार ये रैंक गिरता ही जाता है। 180 देशों में 161वां नंबर है। ये देखिए, ये हम और आप डिसाइड नहीं कर रहे हैं, ये बाहर की एजेंसीज डिसाइड कर रही हैं कि रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स ने पब्लिश किया है कि 180 देशों में 161वें नंबर पर भारत पहुंच गया है। रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स पब्लिश करता है। इंडिया का रैंक 161वां है। हम यहाँ पर बात बात कर रहे हैं world press freedom index day की, इंडेक्स की। पहला नंबर जिसमें नॉर्वे है। अब ये सबसे ज्यादा खराब हाल में नहीं है, ये सबसे अच्छे हाल में है। यहाँ पर प्रेस पूरे तरीके से फ्री है, ये बात चल रही है। सेकंड पे आयरलैंड है और थर्ड पे डेनमार्क है। प्लीज टॉप थ्री कंट्रीज, वैसे तो टॉपर जो होता है टॉप मोस्ट होता है वही इंपॉर्टेंट होता है, और इंडिया का रैंक इंपॉर्टेंट होता है, और कौन पब्लिश करता है, कौन वो इंडेक्स बनाता है इंपॉर्टेंट होता है। बट थोड़ी सी एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन है, उसे याद कर लीजिए। पहली बार ऐसा हुआ है इनफैक्ट आपने कभी सुना भी नहीं होगा। हर बार जब फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट पढ़ाया जाता है, विदेशों से देश में आने वाला पैसा जब पढ़ाया जाता है, आप हर बार ये सुनते हो कि एफडीआई बढ़ गया, एफडीआई बढ़ गया, एफडीआई बढ़ गया। यहाँ देखिए दुख की बात है, 16% का ड्रॉप है, 16% का ड्रॉप है। एफडीआई सिर्फ डॉलर 71 बिलियन इनफ्लो आया है फाइनेंशियल ईयर 23 में। तो याद रखिए क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हर बार से थोड़ा अलग भी तो आंसर है ना। हर बार प्लस नहीं हो रहा है हर बार की तरह, अब इस बार तो माइनस होने लग गया, मतलब नेगेटिव, मतलब नीचे जाने लग गया। India's initiative to Myanmar hit by cyclone Mocha. अच्छा एक बात सुनिए, आपको मोचा पता नहीं क्या क्या लोगों ने पढ़ा दिया। आप कैफे मौका पीते हैं, मौका कैफे मौका, तो एक जगह जिसको यमन जोड़ता है कि यहाँ से पहली बार कॉफी इंट्रोड्यूस हुई थी, ठीक है, मौका है वो, तो हम उस कैफे मौका के नाम पे, जी बिल्कुल आप सही समझ रहे हैं, आप अगर ऑप्शंस देखते हैं, आप मेन्यू पढ़ते हैं, आपने मौका पढ़ा होगा, आपने लाते पढ़ा होगा, आपने मौका पढ़ा होगा, आपने कैपुचिनो पढ़ा होगा, आपने एस्प्रेसो पढ़ा होगा, तो आपने कैफे मौका भी पढ़ा होगा। मैं ये बता रही हूं आपको, तो ये वो कैफे मौका, मौका के नाम पे यमन ने इस साइक्लोन का नाम मौका दिया है। बाय बाय यमन मैंने लिखा है, तो साइक्लोन का नाम, चक्रवात का नाम मौका है, कैफे मौका वाला। ऑपरेशन करुणा आप समझ लीजिए, मतलब ऐसे बोलिए, क्योंकि इंडिया का इनिशिएटिव है। देखिए म्यांमार, कुछ और जगह की भी बात मैं करना चाहती हूँ, बट इंपॉर्टेंट अभी यहाँ पर ये है कि बे ऑफ बंगाल में कैफे मौका <laughs> साइक्लोन मौका आया। तो साइक्लोन मोका जो है उसमें बे ऑफ बंगाल जो है, बे ऑफ बंगाल में जब ये आया तो म्यांमार हिट हुआ इससे, म्यांमार को हेल्प करने के लिए। देखिए ये वो वाले ग्राउंड्स हैं कि आप किसी की मदद कर रहे हैं, किसी देश की मदद कर रहे हैं, तो ऑपरेशन करुणा इंडिया का इनिशिएटिव है। आपसे पूछा जाएगा ऑपरेशन करुणा किस बारे में है, तो म्यांमार को बचा रहे हैं, म्यांमार को हेल्प, म्यांमार को एड दे रहा है इंडिया, ये ऑपरेशन चला रहा है। यमन ने इसका नाम दिया था। पूछ लिया जाए साइक्लोन कहाँ आया था, तो बे ऑफ बंगाल में आया था, ठीक है। Evacuation of Indians from Sudan under operation Kaveri. देखिए सूडान में क्या चलता रहता है या अभी क्या चल रहा है, आपको थोड़ा खुद जाके पढ़ना चाहिए, ठीक है। सूडान की स्थिति ऐसी है कि इंडियंस को वापस लाना पड़ रहा है, इवैक्यूएट करना पड़ रहा है, तो इसके लिए एयरफोर्स लगी है, ये आप जानते होंगे, शायद आपने सुना होगा। तो ऑपरेशन कावेरी चलाया है इंडियन गवर्नमेंट ने सूडान से इंडियंस को वापस लाने के लिए। Shanghai Cooperation Organisation foreign ministers meet Panaji Goa में। दोबारा सुनिए, Shanghai Cooperation Organisation foreign ministers meet, इसका वेन्यू पणजी गोवा।
एक बार और तेजी से पढ़ते हैं। इंडिया का रैंक रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स वाले वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में एक सौ इकसठवां, एक सौ अस्सी देशों में से पहले नंबर पर नॉर्वे है। मैंने बातों ही बातों में आपको बता दिया कौन बनाता है इंडेक्स। एफडीआई 16% के ड्रॉप पे इस बार डॉलर 71 बिलियन इंडिया के पास आया 23 में। India initiative to Myanmar hit by cyclone Mocha. Operation Karuna चलाया है, यमन ने ये नाम दिया था, बे ऑफ बंगाल में आया था। Evacuation of Indians from Sudan under operation Kaveri, Shanghai Cooperation Organisation, foreign ministers meet, defence ministers meet, ये सब अलग है, इसीलिए याद रखिए। यहाँ पे हम फॉरेन मिनिस्टर्स मीट की बात कर रहे हैं पणजी गोवा में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। अभी हम बात करने वाले हैं इंटरनेशनल न्यूज की। तो इंटरनेशनल न्यूज में जरा देखिए, sixth Indian Ocean conference venue Dhaka Bangladesh. Sixth Indian Ocean conference venue इसका Dhaka Bangladesh. Indian Ocean conference याद रखिएगा। पीएम विजिट्स थ्री नेशंस। अब आप कहेंगे नहीं नेशन का नाम तो आपने बताया नहीं, बिल्कुल बताया। देखिए ना, जिस जिस जगह के प्रधानमंत्री लिखे हैं, जिस जिस जगह के प्रधानमंत्री लिखे हैं उसी उसी जगह की बात हम कर रहे हैं। हमारे प्रधानमंत्री तीन देशों से, तीन देशों के हेड से मिले, तीन देश उन्होंने विजिट किए हैं। तो जापान भी है, पापुआ न्यू गिनी भी है, इसके अलावा ऑस्ट्रेलिया भी है। तो जापान के प्रधानमंत्री हैं फूमियो किशिदा, आप जानते हैं। उसके बाद पापुआ न्यू गिनी के पीएम हैं जेम्स मारापे और ऑस्ट्रेलिया के पीएम हैं एंथनी अल्बनीस। इनकी फोटोज आप देख चुके हैं, प्रधानमंत्री के साथ पिक्चर्स लेते हुए, फोटो खिंचवाते हुए आप इनको देख चुके हैं। तो फूमियो किशिदा जापान वाले, पापुआ न्यू गिनी के मारापे, जेम्स मारापे, उसके बाद ऑस्ट्रेलिया के एंथनी अल्बनीस। ये नाम याद रखने आपको, क्योंकि ये पीएम के साथ थ्री नेशंस हेड जो मिले और जहां पे पीएम ने विजिट किया। जी सेवन समिट हुआ उनचासवें नंबर का, ठीक है, जी सेवन समिट हुआ 2023 वाला, उनचासवें नंबर वाला, हिरोशिमा जापान में। PM unveils Gandhi ji bust in Hiroshima. बड़ी बात है ना, इंडियन और इतने बड़े इंडियन महात्मा गांधी जी। तो महात्मा गांधी जी का बस्ट हिरोशिमा में उन्होंने, प्रधानमंत्री ने अनवेल किया है, ये आपको याद रखना पड़ेगा। और हिरोशिमा जापान में ही हो रहा था जी सेवन समिट, उनचासवें नंबर का। PM attends third summit of Forum for India Pacific Islands Cooperation FIPIC in Port Moresby, Moresby Papua New Guinea में। दोबारा सुनिए, पीएम ने अटेंड किया थर्ड समिट of Forum for India Pacific Islands Cooperation, that is FIPIC, F I P I C, Port Moresby, Papua New Guinea में। एक बार रिपीट करते हैं जल्दी से। Six Indian Ocean Conference Dhaka Bangladesh में, इंडियन ओशन कॉन्फ्रेंस छठे नंबर वाली। पीएम ने विजिट किया Japan, Papua New Guinea and Australia. G seven summit जो है उनचासवें नंबर का हिरोशिमा जापान में, जहां पर गांधी जी का बस्ट हिरोशिमा में ही अनवेल किया प्रधानमंत्री ने। PM attends third summit of Forum for India Pacific Islands Cooperation in Port Moresby, Papua New Guinea. Next question देखिए। अब बैंकिंग अवेयरनेस, वो स्टूडेंट्स जो बैंकिंग की तैयारी नहीं कर रहे हैं वो थोड़ा सा स्किप कर लीजिए, थोड़ा सा स्किप कर लीजिए। ये क्वेश्चन आपके लिए नहीं होंगे अगर आप किसी और एग्जाम को दे रहे हो, ये क्वेश्चन सिर्फ बैंकिंग वाले बच्चों के लिए। अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है लाइक कर दीजिए, ज्वाइन करना चाहते हैं नंबर्स नीचे दिए गए हैं, आपको सारे टीचर्स वही क्वेश्चंस पढ़ाएंगे जो एग्जाम में आ जाते हैं सीधा। याद रखिए हम हेल्प बहुत करेंगे आपकी एग्जाम पास करने में। तो अगर कंपेटिटिव एग्जाम क्लियर करना है तो VIDYA GURU ज्वाइन कर लीजिए, नंबर्स पे कॉल कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन में हंड्रेड डेज हंड्रेड पेज, ठीक है, हंड्रेड डेज हंड्रेड पेज कैंपेन है आरबीआई का, ठीक है, for return of unclaimed deposits from first June twenty three. अब अनक्लेम्ड का मतलब समझ लीजिए, अगर अकाउंट में कोई क्लेम करने वाला नहीं है, वो अनक्लेम्ड वाला वैसा वाला, तो कह रहे हैं हंड्रेड डेज हंड्रेड पेज, कितने दिन का गैप, कितने दिन के गैप पे पे करेंगे, पूरी बात अच्छे से एक्सप्लेन कर दी गई है इन्हीं शब्दों में कि हंड्रेड डेज हंड्रेड पेज कैंपेन है आरबीआई का, रिटर्न करना है जिसमें अनक्लेम्ड डिपॉजिट को फर्स्ट जून दो हज़ार तेईस को बात बताई जा रही है, ये आपको क्लियर करना है। अब देखिए biz cashback RuPay credit card by AU Small Finance Bank, दोबारा सुनिए, biz cashback RuPay credit card by AU Small Finance Bank. Global collection service, global collection service for exporters launched by global collections, collection है, कलेक्शन ध्यान रखिए, कनेक्शन नहीं है, कलेक्शन है, पैसा बटोर रहे हैं वो वाला collection. Service for exporters, export करने वालों के लिए global collection service. Cash free payments and Yes Bank, cash free payments and Yes Bank ये ऑर्गेनाइजेशन है, आप जानते हैं बैंक है, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है, तो हम कह रहे हैं ग्लोबल कलेक्शन सर्विस जो है एक्सपोर्टर्स के लिए लॉन्च की है येस बैंक ने और कैश फ्री पेमेंट्स ने। Bharat Pay rebrands Payback India as Zillion, ये अच्छा है क्वेश्चन, ज़्यादा अच्छा है, सबसे अच्छा है, ये आने की पॉसिबिलिटी सबसे ज़्यादा है। भारत पे ने ब्रांडिंग चेंज करी है पे बैक इंडिया की, उसे जिलियन बना दिया है। Virat Kohli is brand influencer of HSBC India, that's quite great. HSBC India के ब्रांड, ब्रांड इन्फ्लुएंसर कौन है?
Virat Kohli. Cross border inward bill payments, cross border, cross border ये बाहर के पैसे की बात हो रही है। Inward bill payments for Indians in Oman by NPCI Bharat bill pay and Canara Bank. Question बहुत इंपॉर्टेंट है, आज आएगा। National payments corporation of India जहां पर हो, जहां पर आरबीआई खुद हो, वो क्वेश्चन आ जाता है और ज्यादा आने की पॉसिबिलिटी होती है। और भी क्वेश्चन है। क्रॉस बॉर्डर हम देश विदेश की बात कर रहे हैं, इनवर्ड बिल पे करना है इंडियंस को, इनवर्ड बिल पे करना है for Indians in Oman, Oman में पे करने की बात हो रही है, in Oman by NPCI Bharat bill pay. ये यहाँ पर हम कह रहे हैं कि अगर ऐसा करना है तो कैसे कर पा रहे हैं, what are the ways, easily कौन आपकी हेल्प कर रहा है, तो NPCI Bharat bill pay help कर रहा है और हम कह रहे हैं कैनरा बैंक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अब टॉपिक आ गया अवार्ड्स एंड प्राइजेस। जरा देखिए क्या आ रहा है। इंटरनेशनल बुकर प्राइज आप जानते हैं, नाम से ही आप समझ जाएंगे बुकर प्राइज से इंपॉर्टेंट क्या होता है अवार्ड्स में, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं बुकर प्राइज। तो हम कह रहे हैं बुकर प्राइज बहुत बहुत रेप्यूटेड अवार्ड, हम कह रहे हैं टाइम एंड शेल्टर को मिला, ठीक है। अब हम बुक की बात कर रहे हैं, बुकर प्राइज तो book Booker book Booker prize है जॉर्जी गोस्पोडिनोव को, जॉर्जी गोस्पोडिनोव को एंड एंजेला रॉडल को। एंजेला रॉडल जो है वो ट्रांसलेटर हैं टाइम शेल्टर की, तो टाइम शेल्टर की ट्रांसलेटर राइटर जॉर्जी गोस्पोडिनोव दोनों को मिला है, ठीक है। फिल्म फेयर अवार्ड्स अब इंपॉर्टेंट हो गए हैं, अब आते हैं एग्जाम में, तो अड़सठवें नंबर के Filmfare awards, best film Gangubai Kathiawadi, अब इससे रिलेट कर लीजिए आलिया भट्ट बेस्ट एक्ट्रेस गंगूबाई काठियावाड़ी के लिए और बेस्ट डायरेक्टर संजय लीला भंसाली गंगूबाई काठियावाड़ी के लिए, बेस्ट एक्टर राजकुमार राव बधाई दो के लिए और प्रेम चोपड़ा को लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन में इंपॉर्टेंट डेज एंड डेट्स की बात हम कर रहे हैं। इंपॉर्टेंट डेज एंड डेट्स में world telecommunication and info society day, ठीक है, कम्युनिकेशन एंड इंफॉर्मेशन वो वाली बात हो रही है, तो world telecommunication and information society day seventeenth May को, सेवनटीन्थ मई को ऑब्जर्व किया जाता है। Important days and dates, world telecommunication and info day हम कह रहे हैं, इन्फो सोसाइटी डे सेवनटीन्थ मई को। इसका theme empowering least developed countries through information and communication technologies, empowering least developed countries, least developed has to be empowered. कैसे? इंफॉर्मेशन और कम्युनिकेशन से, इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी से एम्पावर करेंगे लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज को। ये world telecommunication and info society day का थीम। नेशनल टेक डे 11 मई को, वीक जो था वो 11 से 14 मई को मनाया गया।
अब यहाँ पर आपको कंफ्यूजन हो सकती है, इसलिए मैंने आपको पहले ही बता दिया, अगर वीक कोई बोल रहा है तो 11 से 14 मई को मनाया गया, लेकिन 11 मई को नेशनल टेक्नोलॉजी डे सेलिब्रेट करते हैं। ये नेशनल है जिसका theme school to startups, igniting young minds to innovate, igniting young minds to innovate. International day of families, international day of families 15 मई को, इंटरनेशनल डे ऑफ फैमिलीज 15 मई को मनाया गया, जिसका थीम हम कह रहे हैं डेमोग्राफिक ट्रेंड्स एंड फैमिलीज था, डेमोग्राफिक ट्रेंड्स एंड फैमिलीज था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वीडियो अभी तक देख रहे हैं तो इसका मतलब आप अपने पास होने के और पास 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 जाते जा रहे हैं, क्योंकि आपके पास आपके पास रीज़न है। बहुत सारे स्टूडेंट्स लिखते हैं, आप खुद भी जानते हैं, क्वेश्चंस कराए हुए एग्जाम में आते हैं, मैं पूरी मेहनत करती हूँ आपके लिए वो क्वेश्चंस चुन के लाने के लिए सीधा, ताकि आपको सब कुछ ना पढ़ना पड़े। तो प्लीज़ लाइक का बटन दबा दीजिए। ज्वाइन करना चाहते हैं तो नंबर्स नीचे दिए गए, आप डायल करके ज्वाइन कर सकते हैं हमें। After J and K lithium deposits found in Degana Naga Nagaur Rajasthan. जरा सुन लीजिए, जे एंड के के लिथियम डिपॉजिट के बाद, जे एंड के में लिथियम डिपॉजिट मिला था, ये मैंने आपको पढ़ाया था। अब हम कह रहे हैं लिथियम डिपॉजिट मिला है दिगाना में, ये नागौर जिला है, नागौर जिला राजस्थान का, वो पंचायती राज वाला, याद रखिए। First time in Reasi J and K. ये भी लिख दिया है आपके लिए कि डिस्ट्रिक्ट क्या था, जम्मू कश्मीर था, जहाँ पर लिथियम डिपॉजिट मिला था, ठीक है, बहुत बड़ा सा लिथियम डिपॉजिट मिला है, अब फिर से नागौर जिले में भी मिल गया, देखिए कितनी बड़ी बात है। तो लिथियम रिच होते जा रहे हैं हम। ग्लोबल आयुर्वेदा फेस्टिवल 2023 पांचवें नंबर का, to be held in December, Thiruvananthapuram Kerala. Global Ayurveda festival पांचवें नंबर का, तिरुवनंतपुरम केरला में। First to make make digital health cards for kids UP. Digital health card UP बना रहा है बच्चों के लिए, पहली बार ऐसा हो रहा है। Tenth land port, tenth land port between India and Bangladesh set up in Dawki Meghalaya. Dawki बहुत फेमस जगह है, सोशल मीडिया पे इतना पॉपुलर है डॉकी, आपको ये पता होगा कितना खूबसूरत है, सुपर सुपर ब्यूटीफुल। तो डॉकी मेघालय में एक जगह हम कह रहे हैं, वहाँ पर दसवें नंबर पे हम कह रहे हैं लैंड पोर्ट इंडिया और बांग्लादेश सेट किया गया है। तो इंडिया और बांग्लादेश के बीच में लैंड पोर्ट सेट किया गया है दसवें नंबर का डॉकी मेघालय में, ठीक है। National homeopathy convention, national homeopathy convention Homeocon, Homeocon 2023, नाम बड़ा अच्छा सा है, होम्योकॉन 23, इनॉग्रेटेड इन उत्तराखंड। दोबारा सुनिए, नेशनल होम्योपैथी कन्वेंशन। देखिए होम्योपैथी कॉन्फ्रेंस हो रही है, कोई ऐसा समिट हो रहा है, तो आपको ये नाम पता होना चाहिए और कहाँ हो रहा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो होम्योकॉन उत्तराखंड में, होम्योकॉन तेईस उत्तराखंड में। स्टेट न्यूज़ में इतना ही था। आगे बढ़ते हैं अब गवर्नमेंट स्कीम्स और इनिशिएटिव्स के ऊपर, जिसमें आप सबसे ज़्यादा बोर हो जाते हैं वो होते हैं गवर्नमेंट इनिशिएटिव्स। तो गवर्नमेंट इनिशिएटिव्स और गवर्नमेंट स्कीम्स में खर्चा पढ़िए, आउटले पढ़िए for production linked incentive scheme 2.0। 2.0 मतलब सेकेंड एडिशन है, दूसरी बार, फॉर आईटी हार्डवेयर सत्रह हजार करोड़ छः साल में। आपसे अमाउंट पूछ लिया जाएगा, आपसे टेन्योर पूछ लिया जाएगा। हम बात कर रहे हैं प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम की, जिसका सेकेंड एडिशन मतलब 2.0 में हार्ड आईटी हार्डवेयर पर सत्रह हजार करोड़ खर्च करेंगे छः साल के अंदर। नेशनल क्वांटम मिशन है एक तेईस चौबीस से तीस इकतीस तक के लिए, उसका खर्चा छः हज़ार तीन करोड़ बताया गया है। Scientific and industrial R and D ये पर्पस है क्वांटम मिशन का। तो national quantum mission for scientific and industrial research and development, इसके लिए 6003 करोड़ का एक्सपेंडिचर, खर्चा, आउटले। मेरी लाइफ मेरा स्वच्छ शहर waste management campaign by ministry of housing and urban affairs, lifestyle for environment, ये लाइफ का फुल फॉर्म है। तो मेरी लाइफ है, लेकिन मेरी लाइफ में लाइफ का full form lifestyle for environment है। एनवायरनमेंट के लिए कुछ करें बेहतर होता है। यहाँ पर वो यही बता रहे हैं कि मेरी लाइफ मेरा स्वच्छ शहर वेस्ट मैनेजमेंट कैंपेन है। आपसे पूछ लिया जाएगा ये कैंपेन किस बारे में, तो एनवायरनमेंट के बारे में, एनवायरनमेंट को साफ रखने के बारे में। किसने चलाया है, तो ministry of housing and urban affairs की ये स्कीम है। Hundred food streets in hundred district by ministry of health. Hundred food streets in hundred district, hundred food streets. अब ये थोड़ा सा आपको डिलिशियस सा लगने लग जाएगा, तो हम कह रहे हैं बहुत अच्छी सी बात, hundred food streets in hundred district, ministry of health and family welfare और ministry of housing and urban affairs की स्कीम, पर स्ट्रीट एक करोड़। ये आपको पैसे भी बताए जा रहे हैं और साथ में ये भी बताया जा रहा है कि कितनी स्ट्रीट कितने डिस्ट्रिक्ट में बनाई जाएगी। तो portal to trace lost cell phones, Sanchar Saathi, इसकी ज़रूरत सबको पड़ जाएगी कभी ना कभी। तो दोबारा से सुन लीजिए, फोन गुम गया है, संचार साथी उसके लिए बना रहे हैं एक करोड़ पर street, ministry of housing and urban affairs और हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर की scheme, hundred food streets in hundred districts. फिर ministry of housing and urban affairs की स्कीम मेरी लाइफ मेरा स्वच्छ शहर waste management, quantum mission scientific and industrial R and D के लिए 6003 करोड़ का खर्चा, 17,000 करोड़ का खर्चा छः साल में। Production linked incentive scheme 2.0 IT hardware पर 17,000 करोड़ का खर्चा। ये है गवर्नमेंट की स्कीम। और इसके बाद लास्ट पेज पे हम आ गए स्पोर्ट्स अपडेट्स में इंपॉर्टेंट वाले question. Odisha FC football club ना उड़ीसा का, हीरो सुपर कप जीत गया, ये भी जीत गए और बेंगलुरु एफसी फिर से हार गया। That's quite sad, disappointing for Bengaluru. तो उड़ीसा एफसी जीत गया है, बेंगलुरु एफसी हार गया है। हीरो सुपर कप की बात हो रही है, ये फुटबॉल की बात है, अगर आपको ना पता हो तो, तभी तो FC football cup club winner of javelin throw at Doha Diamond League title Neeraj Chopra world's number one. Question तो बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन आप ये सब पहले ही सुन चुके होते हो, इसलिए इस क्वेश्चन को मैंने लास्ट में डाला है। इंपॉर्टेंट है question. Neeraj Chopra world's number one बन गए हैं। इसके बाद जहां इन्होंने javelin throw Doha Diamond League में जीत लिया। फास्टेस्ट आईपीएल 50 13 बॉल्स में यशस्वी जायसवाल, ये आपको याद रखना पड़ेगा कि फास्टेस्ट आईपीएल 50 13 बॉल्स में 50 रन 13 बॉल्स में कितना ज़्यादा है, कितना तेज है यशस्वी जायसवाल ने। तो ये राजस्थान रॉयल्स की बात हो रही है, आईपीएल है ना, तो इसलिए राजस्थान रॉयल्स टीम की बात हो रही है ना। तो highest IPL wicket taker Yuzvendra Chahal, Yuzvendra Chahal ये भी राजस्थान रॉयल्स के। Laureus world sportsman of the year 2023 के लायनल मेसी अर्जेंटीना के, और ये फुटबॉलर हैं, ये हम जानते हैं, हमने देखा था फीफा सबने। तो लायनल मेसी अर्जेंटीना के, ये Laureus world sportsman of the year. तो Laureus world sports women of the year 2023 Shelly Ann Fraser Pryce Jamaica की हैं, एथलीट है ये। इसके साथ अगर आपको समझ में आया होगा ये वीडियो, आप लाइक का बटन दबा के मुझे मोटिवेट करेंगे। नहीं समझ में आया, इंग्लिश का वीडियो देखना चाहते हैं, that video is also there in the playlist. Thank you so much for watching till now.